Hello students, I hope you all are good. So I hope आप सबने इसकी फर्स्ट वीडियो कंप्यूटर की देखी होगी, लेसन नंबर सिक्स की, जिसमें हमने powerpoint के बारे में जाना था। अब हम उसे कंटिन्यू करने जा रहे हैं उस लेसन को। इंसर्टिंग wordart। अब wordart कैसे इंसर्ट करते हैं प्रेजेंटेशन के अंदर? wordart ये हम क्यों यूज करते हैं? अपने टेक्स्ट को अट्रैक्टिव दिखाने के लिए, उसका लुक अच्छा करने के लिए। तो इंसर्ट कैसे करते हैं wordart को? ये इंसर्ट टैब का जो ऑप्शन होता है, इसी में आपका यहाँ पे टेक्स्ट wordart का ऑप्शन होता है। इस टेक्स्ट को ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपका wordart का ऑप्शन आ जाएगा। wordart को क्लिक करते हैं आपको इसके डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल्स मिल जाएंगे। जौन सा स्टाइल आपको अप्लाई करना है वो स्टाइल आपका यहाँ पे यूज हो जाएगा। मतलब कर, जो भी आपने टाइप कर रखा है टेक्स्ट वो उस तरीके का हो जाएगा। तो इस तरीके से आप करते हैं। You get a wordart text box on the slide. आप इस तरह का टेक्स्ट बॉक्स अपनी स्लाइड में पहुंच जाएंगे, जैसा कि आपको दिख रहा है। wordart टेक्स्ट बॉक्स दिख रहा है जैसा कि आपको। Replace the text in the text box with your text and click outside it. अगर आपको इसको रिप्लेस करना है, चेंज करना है टेक्स्ट को, तो आप लिख के कट करके चेंज कर सकते हो, अनदर कुछ लिख सकते हैं इसके अंदर। नेक्स्ट है इंसर्टिंग पिक्चर्स। अब पिक्चर्स कैसे इंसर्ट करते हैं? अपनी प्रेजेंटेशन को और अच्छा दिखाने के लिए हम उसमें क्या करते हैं, पिक्चर्स इंसर्ट करते हैं। चार तरीके होते हैं पिक्चर को इंसर्ट करने के। पिक्चर फ्रॉम फाइल, मतलब आपके ऑलरेडी, अ, कंप्यूटर में एक फाइल है जिसमें से आपने पिक्चर लिया और डायरेक्ट उसमें पेस्ट कर दी। ऑनलाइन पिक्चर मतलब इंटरनेट के थ्रू, जैसा कि आजकल हमें कुछ भी चाहिए होता है इंटरनेट पर सर्च करते हैं तो कितनी सारी पिक्चर्स आ जाएंगे, तो ऐसे ऑनलाइन पिक्चर्स निकाल सकते हैं। स्क्रीनशॉट, अगर आपके पास कोई स्क्रीनशॉट है उसके थ्रू, या फोटो एल्बम है तो उसके थ्रू भी हम अपनी पिक्चर्स का यूज कर सकते हैं। तो अब inserting picture from file, file से कैसे इंसर्ट करते हैं? इंसर्ट टैब में जाओगे, ये देखिए यहाँ पे आपका बना हुआ है। इंसर्ट टैब में गए, यहाँ पे ऑप्शन होता है पिक्चर्स का, इमेजेस लिखा है, इस पे क्लिक करा, यहाँ पे पिक्चर पे क्लिक करोगे, जैसे ही पिक्चर पे क्लिक कर दोगे इट मीन्स जो आपकी फाइल है वहां से पिक्चर निकलेगी, वो आपको इस तरीके का पेज शो कर देगा। जौन सी पिक्चर लेनी है, ये लेनी है, ये लेनी है, इस पे क्लिक करो, देन इंसर्ट। इंसर्ट करते ही आपकी पिक्चर आपकी स्लाइड पे इंसर्ट हो जाएगी, लग जाएगी। ठीक है, जैसा कि इस करंट स्लाइड पे हमारी ये पिक्चर आ गई है जो हमने चूज करी थी। और आपको अगर इसको छोटा करना है, बड़ा करना है, वो आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग कर सकते हो। किसकी हेल्प के, ये डॉट सर्कल्स दिख रहे हैं, इनके ऊपर आप अपना कर्सर रख के प्रेस करके ड्रैग कर सकते हैं, जैसे भी आपको छोटा करना है, बड़ा करना है।
Next, inserting pictures online. Online कैसे करेंगे? सेम इंसर्ट टैब में इमेजेस के अंदर जाके यहाँ पे ऑनलाइन पिक्चर्स होता है, ऑनलाइन पिक्चर्स जाते हैं, ये वाला पेज खुल जाता है। यहाँ पे मैंने लिखा कुछ भी, जो भी आपको सर्च करना है, जो भी ट-, आ, आ, जो भी चीज आपको थिंग सर्च करना, लाइक बॉल, फ्रूट, कोई भी एनीथिंग। यहाँ पे क्लिप आर्ट लिखा, ये सारी चीजें आ गई। जौन से पिक्चर करनी है उसे सिलेक्ट करा, इंसर्ट कर दिया। इंसर्ट करते ही आपकी पिक्चर इंसर्ट हो जाएगी। सो, देखिए जैसा कि हमने इंसर्ट हो गई यहाँ पे। अब इस पिक्चर को आप रोटेट भी कर सकते हो, ये दिख रहा है, ये ये हैंडल करता है रोटेट का। इसको क्लिक करोगे हमारी बॉल घूम जाएगी। और आपको रिसाइज भी कर सकते हो इन सर्कल की हेल्प से, छोटा बड़ा करना हो। पिक्चर को मूव कर सकते हो, इसके ऊपर माउस रखा, क्लिक करा एंड then हिलाएँगे तो ये मूव करेगी पिक्चर। तो अब आपको नीचे दूसरा प्रैक्टिस टाइम आ गया। आपको क्या करना है, प्रेजेंटेशन बनानी है महात्मा गांधी पे, बनाई, उस पर आपको इमेज ऐड करनी है। क्या ऐड करनी है? इमेज, नॉन वायलेंस किस तरह की, जिस तरह आप नेट से निकाल सकते हो, किसी कहीं से भी निकाल सकते हो पिक्चर ऑनलाइन या ऑलरेडी अगर आपके पास सेव्ड है तो, जैसे तो होगी नहीं, आप ऑनलाइन निकालेगा, आपको बहुत सारा आइडियाज मिल जाएँगे जिसका आप यूज कर सकते हैं अपनी प्रेजेंटेशन में। सो ये वाली प्रेजेंटेशन भी आप करके देखिएगा और मुझे बताइएगा कि आपकी ये भी presentation same as it is हुई कि नहीं जैसा आप चाह रहे थे। Next, inserting text box in slide. Text box कैसे ऐड करते हैं स्लाइड में? टेक्स्ट बॉक्स का काम क्या होता है पहले ये समझ लो। टेक्स्ट बॉक्स का मतलब होता है अगर मुझे कोई भी वर्ड यहाँ पे लिखना है स्लाइड के एंड में तो मैं इस टेक्स्ट बॉक्स का यूज करूँगी सिर्फ यहाँ पे वर्ड लिखने के लिए। डायरेक्ट हम नहीं जा सकते, ठीक है, हम कंप्यूटर में डायरेक्ट इधर नहीं लिख सकते प्रेजेंटेशन में, हमेशा स्टार्टिंग वो यहीं से करेगा। हमें यहाँ पे लिखना है, कहीं पे लिखना है तो हम टेक्स्ट बॉक्स का यूज करते हैं। तो आप क्या करोगे, जिस स्लाइड के ऊपर लिखना है, पहले तो स्लाइड चूज कर ली, इंसर्ट टैब में गए, ठीक है, इंसर्ट टैब में जाते ही आपका टेक्स्ट बॉक्स का ऑप्शन होता है। टेक्स्ट बॉक्स के ऑप्शन को क्लिक करोगे, टेक्स्ट ग्रुप के अंदर होता है ये टेक्स्ट बॉक्स, इस तरह से जैसे wordart था ना, ऐसे टेक्स्ट बॉक्स होता है। इसको क्लिक करते ही आपका ये बॉक्स आ जाता है आपकी स्लाइड के ऊपर। इसके अंदर आपको जो लिखना है वो लिखो, इसको उठा के इधर करना है इधर कर दो, उधर इधर करना है इधर कर दो। जिस तरह से आप, अ, पिक्चर को कर रहे थे ना इधर उधर, इसी तरीके से आप टेक्स्ट को भी कर सकते हो, जैसे आपको करना है। रोटेट करना है रोटेट कर दो, लाइक इस तरह से लिखना है इस तरह से भी लिख सकते हो, जैसे आपको करना है।
और जब आपका काम हो जाए, आपको ये बॉक्स हटाना है, यहाँ पे आपने क्लिक करा तो आपका ये जो बॉक्स दिख रहा है ना, ये हट जाएगा। सिर्फ़ आपका टेक्स्ट दिखेगा आपको। नेक्स्ट देखिए इंसर्टिंग शेप्स लास्ट है इंसर्टिंग शेप्स शेप्स कैसे इंसर्ट करते हैं? शेप्स मतलब एक रेडीमेड शेप्स होती है जो हमारी एक बेसिक शेप्स होते हैं ट्रायंगल वगैरह एरोज स्टार्स बैनर्स ये सारे ऑलरेडी बनी बनाई होती है हमारी powerpoint में। ये वाला ऑप्शन हमने एम एस वर्ड में भी पढ़ा था माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में, और यही सेम चीज हम powerpoint में भी पढ़ेंगे। तो स्टेप्स क्या है? इंसर्ट टैब पे क्लिक करा, यहाँ पे शेप्स का ऑप्शन होता है। इलस्ट्रेशन वाला जो ग्रुप है ना, इसके अंदर शेप्स में जाओगे, शेप्स को ओपन करते ही कई सारी शेप्स आ जाएगी। सिलेक्ट करा, सिलेक्ट कर लिया मैंने, अब मुझे इसके अंदर कुछ लिखना है, इसके ऊपर क्लिक करा, यहाँ पे मैंने लिखा एडिट टेक्स्ट। एडिट टेक्स्ट करने के बाद मैं इस शेप के अंदर कुछ भी लिख सकती हूँ जो मेरा मन करे, जो आप चाहो वो आप लिख सकते हो। जैसे यहाँ पे लिख दिया सॉफ्टवेयर, मैनेजिंग, एनीथिंग। आपने देखा ना इस तरह के चार्ट्स वैसे बने होते हैं, तो वो कैसे बनते हैं? इसी तरीके से बनते हैं। शेप को सिलेक्ट कर लिया जाता है, देन उसके अंदर एडिट टेक्स्ट करा जाता है। तो यहाँ पे अब आपका चैप्टर कंप्लीट होता है, चैप्टर नंबर सिक्स। आई होप आपको समझ आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलें, और उससे भी पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और यदि आपको इस powerpoint में कोई भी डाउट हो, किसी वर्ड का मीनिंग ना समझ आ रहा हो, कुछ भी, आप मुझसे कमेंट सेक्शन में मैसेज करके पूछ सकते हैं। Thank you.